नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से Daivik Shaktiya चैनल पर स्वागत है। हमारे चैनल से जुड़े रहने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। मित्रों, यह संसार नश्वर है, यानी यहाँ पर जितने भी जीव आदि प्राणी निवास करते हैं उन सभी का अंत निश्चित है। और यह जानते हुए भी बहुत से ऐसे लोग हैं जो अमर होना चाहते हैं। वेद-पुराण आदि ग्रंथों में ऐसे कई कहानियां वर्णित हैं जिसमें स्पष्ट रूप से उन लोगों की दुर्गति को बताया गया है जो अमर होना चाहते थे। वेद-पुराण आदि में वर्णित यह कहानी मनग्रंथ कहानी नहीं, अपितु आदि काल में घटित एक सच्ची घटना है। अमर तो नहीं, लेकिन मैं आपको अमर तुल्य मृत्यु पर विजय पाने का रहस्य जरूर बताऊंगा। आप इस वीडियो में अंत तक बने रहें। मित्रों, योगेश्वर कृष्ण ने विषाद में फंसे अर्जुन को गीता का ज्ञान देते हुए जातस्य ही ध्रुवो मृत्यु कहकर जिसका भी जन्म हुआ है उसकी मृत्यु को अवश्यंभावी बताया है। जन्म अर्थात न्यायकर्ता परमपिता परमेश्वर की न्याय व्यवस्था के अंतर्गत जीवात्मा के पूर्व जन्मों के कर्मों के फलों के अनुरूप उसे उपयोग के लिए एक साधन के रूप में मनुष्य का तन प्रदान करने के संयोग को ही जन्म कहते हैं। ठीक इसके विपरीत अपनी आयु पूर्ण कर लेने के उपरांत आत्मा का जीर्ण शीर्ण मरणधर्मा शरीर के त्याग को ही मृत्यु कहते हैं। वेद भगवान ने भी मृत्युरिषे कहकर स्पष्ट कर दिया कि मृत्यु अवश्यंभावी है। अगर मृत्यु अवश्यंभावी है तो मृत्यु पर विजय कैसे प्राप्त की जा सकती है? मृत्यु पर विजय को समझने के लिए हमें पहले यह समझना होगा कि मृत्यु किसकी होती है, हम कौन हैं और क्या हम मरणधर्मा हैं। प्रथम प्रश्न, मृत्यु किसकी होती है? इसका उत्तर भी योगेश्वर कृष्ण ने गीता के ज्ञान में देते हुए पांच मूल तत्वों जैसे अग्नि, जल, वायु, आकाश और पृथ्वी के संयोग और मिलन से बने इस मनुष्य शरीर व साधन को ही मरणधर्मा बताया है। साथ ही साथ नैनन छिंदंती शस्त्राणि नैन दहती पावकः कहकर कृष्ण ने आत्मा को अजर, अमर, नित्य और अविनाशी बताया है। यजुर्वेद के चालीसवें अध्याय के पंद्रहवें मंत्र में वेद भगवान ने भी आत्मा की अजरता, अमरता और शरीर के मरणधर्मा होने को स्थापित किया। यहाँ यह स्पष्ट हो जाता है कि जीवात्मा मृत्यु से परे है, आत्मा अमर है और हमारा मनुष्य का तन अर्थात ईश्वर प्रदत्त साधन ही मरणधर्मा है।
मृत्यु पर विजय वास्तव में मृत्यु के डर पर विजय है। एक डरा हुआ कायर व्यक्ति अपने जीवन में सैकड़ों बार मरता है, जबकि निडर साहसी मृत्यु के रहस्य को जानने वाला जीवन में केवल एक बार ही मृत्यु का आलिंगन करता है। योगेश्वर कृष्ण ने गीता का ज्ञान देते हुए मृत्यु को परिधान परिवर्तन की संज्ञा दी है। आप इस पर तनिक ध्यान दीजिए, आपके सारे प्रश्नों के उत्तर अविलंब मिल जाएंगे। जैसे कि हम प्रतिदिन नहाकर नए वस्त्र पहनते हैं या फिर नए वस्त्र के लेने के लिए बहुत ही उत्सुक रहते हैं, वैसे ही मृत्यु के उपरांत इस जीवात्मा के पूर्व कर्मों के आधार पर मिलने वाले नए शरीर भी एक तरह से वस्त्र ही हैं। जिस तरह से समय के साथ नए वस्त्र गंदे व मैले हो जाते हैं, समय के साथ उसकी मजबूती खत्म हो जाती है, वह धीरे धीरे फटने लगती हैं। अंततः एक ऐसा समय आता है जब वह व्यक्ति अपने पुराने वस्त्र को त्याग कर नए वस्त्र को धारण करता है। नए वस्त्र को धारण करते समय वह व्यक्ति दुखी नहीं होता है, ठीक इसके विपरीत हर्षित होते हैं। उसी प्रकार यह मानव शरीर भी जीवात्मा का वस्त्र ही है, इसके अंदर जीवात्मा निवास करता है। जब यह शरीर रूपी वस्त्र समय के साथ गंदा व मैला हो जाता है, यह शरीर रूपी वस्त्र जब फटने लगते हैं, तब जीवात्मा अपने इस वस्त्र का त्याग करता है और अपने कर्मों के द्वारा अर्जित किए गए पुण्य से उसी के अनुसार नए वस्त्र को धारण करता है। इसे ऐसे भी समझ सकते हैं जैसे कि आपके पास 100 पुण्य कर्म रुपए हैं और किसी दूसरे के पास 200 पुण्य कर्म रुपए हैं और इस मानव रूपी शरीर वस्त्र का मूल्य 200 पुण्य कर्म रुपए हैं, जबकि बैल रूपी वस्त्र का मूल्य 100 रुपए हैं। तो फिर आप चाहकर भी मानव शरीर रूपी वस्त्र को नहीं पा सकते हैं, क्योंकि आपके पुण्य कर्मों का स्कोर इसके बराबर नहीं है। जबकि दूसरा व्यक्ति इस वस्त्र को पा सकता है, क्योंकि इस व्यक्ति का पुण्य कर्म शरीर रूपी वस्त्र के बराबर हैं। अतः इसका सीधा मतलब है कि आपके जीवात्मा इस शरीर रूपी वस्त्र का त्याग करने के बाद बैर रूपी वस्त्र को धारण करेगा, जबकि दूसरे व्यक्ति की जीवात्मा पुनः शरीर रूपी वस्त्र को ही धारण करेगा। मित्रों, ठीक इसी प्रकार हर एक व्यक्ति अपने पुण्य कर्मों के मूल्य के कारण ही अलग अलग नश्वर शरीर को धारण करता है। इसी तरह मानव का जीवन काल चक्र के गति में बंधे रहता है। यह काल चक्र इसी तरह चलते रहता है।
तो दोस्तों, जब हम नए वस्त्र पहनते हैं तो बहुत प्रसन्न होते हैं, लेकिन जब जीवात्मा पुराने शरीर को त्याग कर नए शरीर को धारण करता है तो बहुत दुख होता है। यहाँ तक कि उनके साथी संबंधी भी रोने लगते हैं। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि हम मोह में फंसे रहते हैं। परंतु अगर आप इस मोह से बाहर निकलना चाहते हैं तो आपको सत्य का पता होना बहुत जरूरी है। वह यह कि आपका शरीर एक वस्त्र है और समय के साथ इसको त्याग करके नए वस्त्र को धारण करना है। यकीन मानिए, आप मृत्यु से नहीं डरेंगे, बल्कि आप मृत्यु को पास बुलाएंगे। वेद भगवान ने भी अनेकों स्थानों पर मृत्यु का शोक न करने की या मृत्यु से ऊपर उठने की प्रेरणा दी है। जैसे अथर्ववेद में त्वां मृत्युर्दयता मा प्रमेष्ठा कहकर बताया है कि मृत्यु तेरी रक्षा करे और तू समय से पूर्व न मरे। अथर्ववेद में ही उत्तवा मृत्योर्पीपरण कहकर वेद भगवान ने संदेश दिया है कि हे जीवात्मा, मैं मृत्यु से तुझको ऊपर उठाता हूँ। मृत्यु मां पुरुषवधि कहकर वेद ने संदेश दिया कि हे मृत्यु, तू पुरुष को समय से पूर्व मत मार। प्रश्न उठता है कि मनुष्य किस प्रकार मृत्यु के डर से विजय पाए और मृत्युंजय हो जाए। मृत्युंजय मंत्र की व्याख्या करते हुए जब हम खरबूजे की उपमा देते हैं और उसकी सुगंधी के चारों ओर फैल जाने की बात करते हैं तो हमें यही संदेश मिलता है कि मनुष्य के रूप में अपने इस सीमित जीवन काल में ईश्वर प्रदत्त साधन मनुष्य के तन का उपयोग करते हुए ऐसे सुंदर यज्ञीय परोपकार के सत्कर्म करें जिससे हमारी सुगंधी यश चारों ओर फैल जाए और फिर चाहे मृत्यु के उपरांत हमारा भौतिक शरीर रहे या न रहे, परंतु हमारा यश रूपी शरीर सदा सर्वदा के लिए अमर हो जाए तथा हमारे चले जाने के बाद भी जनमानस में हमारे कर्मों विचारों के माध्यम से हमें जीवित रख सके। वैसे भी शतपथ ब्राह्मण में अमरत्व की व्याख्या करते हुए कहा है कि जिसको उस परम ज्योति के दर्शन हो जाते हैं, अर्थात जो जीवात्मा उस सर्व अंतर्यामी परमात्मा को अपने ही अंदर आत्मसात कर लेता है, वह अमर हो जाता है, या जो मरनधर्मा अपनी समस्त कामनाओं को पूर्ण कर लेता है, अर्थात यदि मनुष्य अपने जीवन के लक्ष्य अर्थात ईश्वर की अनुभूति करते हुए मोक्ष को प्राप्त हो जाता है तो वह अमर हो जाता है। हम कह सकते हैं मृत्यु के रहस्य को समझकर अपने अर्थात जीवात्मा के और ईश्वर के सच्चे स्वरूप को समझते हुए ईश्वर को अंतर्यामी रूप में अपने ही अंदर जान मानकर सत्कर्म करते हुए जो जीवन के लक्ष्य को प्राप्त कर लेता है, वह मृत्यु पर विजय पा लेता है।